नमस्कार आप देख रहे हैं था फोर्थ नमस्कार आप देख रहे हैं था फोर्थ एस्टेट न्यूज नेट्वरक और मैं हूँ रंजन आपको याद होगा आज से करीब 13-14 दिन पहले कटुआ में एक चौपर जो है दुरगटना गरस्थ हुआ था जिसके बाद दो पाइले घ्रशोधे वहां से लापता हो गए थे और उनमें से एक पाइलट जो है उसकी बाड़ी मिल चुकी है मैं बात कर रहा हूं लेफ्टनन करनल इस बात की जिनकी बाड़ी जो है उस रंजीत सागर डैम से निकाली गई है और उनकी बाड़ी उस डैम के जो मलबा है नीचे दल उसक impress you've got each one onपने कोशिश कर ली ती और कोशिश कर रहे थे लगातार कि उनकी निकाली जा सके उनने ढूला जा सके बढ़ किसी के हाथ भी काम्यावी नहीं लग रही थी लेकिन उसके तलने एक काम्याभी हात लगी और एक पाइलिट की बोडी बर्ामत हो गई हाला कि उम्मीद ये भी की जा Ralph ए थी, शयुक्रा धूर पाइलक्त div कर दी गई है और ताकि उनकी जो बाड़ी है उसे भी निकाला जा सके और उसे भी जल्दी ढूंडा जा सके लेकिन तेरा से चोदा दिन बहुत लंबा वक्त होता है और अगर बात करें इस दुर्गटना की तो करीब तीन अगस्त की सुबह लगब सुबह दस बचकर पचास मिनट पे एक दुर्व एचल मार्क फॉर हैलिकॉप्टर जो था वो करेक दुर्गटना करस्तो कर रंजीत सागर डैम जो है वहाँ पर उसमें गिर गया और उसके बाद दोनों पाइलेट्स जो थे उसमें वो लापता हो गए लेकिन उसके बाद बहुत सारी चीजें बहुत सारे सर्च आपरेशन्स हुए चाहे फिर अलग-अलग मशीन्स की में बात करूँ अलग-अलग मशीन्स जो है वो मंगवाई गई और उन मशीन्स के जरीए भी उन्हें ढूंडा गया लेकिन कोई सफलता हाथ नहीं लगी और जिसके बाद घर वालों का सबर का बांद भी तूट रहा था और घर वालों ने भी अब बोलना शुरू कर दिया था कि आखिर ऐसी क्या वज़ा है कि अभी तक बाडी दोनों की नहीं मिल पाई है और एक परसंड जो है एक हमारे पाइलट जो है उनकी बाडी तो मिलके लेक लिए रेस्क्यू उनिट है वो भी इस तलाशी अभियान में लगी है वो भी उस हलिकाप्टर और पाइलेट की तलाश में जुटी हुई है और असी सा सोफिट गैराई तर जाकर जो है इन इस बाडी को डूंडा जा रहा है लेकिन दुखत खबर यही है कि फिलाल एक बाड शांती मिले और बगवान उनकी आत्मा को शांती पहुंचाए यही बात कह सकता हूं फिलाल मैं लेता हूं आप से इजाज़त आप बने रहे हैं ता फोर्ट एस्टेट नियुजर्ट परक के साथ जाहिंद